आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन में स्टेटमेंट वन दिया हुआ है, स्टेटमेंट टू दिया हुआ है। स्टेटमेंट वन क्या बोल रहा है, कोई DETERMINANT है, f1, f2, f3 क्या है, यहाँ पे डिफरेंट फंक्शंस हैं और a1, a2, a2, a ये सारे क्या हैं, कांस्टेंट है, ठीक है। सो इसका DETERMINANT का इंटीग्रेशन निकालना है तो क्या होगा, इसने बोला है कि फंक्शन का इंटीग्रेशन कर दो, ये होगा कि नहीं, ये स्टेटमेंट वन बोल रहा है। स्टेटमेंट टू बोल रहा है integration of sum of several functions is equal to sum of integration of individual functions. तो चलिए आइए देखते हैं स्टेटमेंट वन करेक्ट है या नहीं पहले। सो, इन्होंने क्या बोला है, इन्होंने बोला है Delta(x) क्या बोला दिया हुआ है, f1x, f2x, f3x और बाकी क्या है, तीनों कांस्टेंट है, a2, a3, a2, b2, c2, a3, b3, c3, ठीक है। सो इसमें क्या होगा, तो इसको अगर सिंपली सॉल्व करने की कोशिश करते हैं तो सिंपली सॉल्व करने क्या होगा, f1x, ठीक है, यहाँ जाएगा f1x इंटू ये क्या होगा, b two c three minus c two b three minus f two x into में क्या होगा, a two c three minus a three c two plus, और क्या होगा, एफ थ्री में क्या होगा, f three of x into a two b three minus a three b two, ठीक है गाइज। तो ये आ गया। ये सारे तो क्या है, यहाँ पे ये x का फंक्शन है, ये कांस्टेंट है, ये कांस्टेंट है, ये x का फंक्शन है, ये x का फंक्शन, ये कांस्टेंट है। तो इसका अगर हम अब डेल्टा का इंटीग्रेशन, ये डेल्टा ऑफ x है, इसका इंटीग्रेशन निकालने की कोशिश करें तो इंटीग्रेशन कैसे निकलेगा, इसका इंटीग्रेशन होगा इस फंक्शन का इंटीग्रेशन माइनस इसका इंटीग्रेशन और इसका इंटीग्रेशन, ठीक है। सो ये डायरेक्ट ये आ जाएगा, ठीक है, यहाँ से तो ये निकल गया था। अब इन्होंने बोला है कि डेल्टा ऑफ एक्स को डायरेक्ट ऐसे लिख सकते हैं क्या, अगर Delta(x) को ऐसे लिखेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, इस यहाँ पे भी इंटीग्रेशन लगाया इन्होंने, यहाँ पे भी इंटीग्रेशन, यहाँ पे भी इंटीग्रेशन, तो उससे कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। उससे क्या होगा, ये इंटीग्रेशन तो पहले से है ही, सिंपल इंटू में ये इंटू ये, ठीक है, तो यही आएगा। इसको सॉल्व करेंगे तो भी यही टर्म आएगा और इसको सॉल्व करेंगे तो, तो भी यही टर्म आएगा, थर्ड वाला, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ, हम यहाँ से बोल सकते हैं कि अगर Delta(x) इस तरह से दिया हुआ है तो Delta(x) का इंटीग्रेशन क्या होगा, जो भी x के फंक्शन है उन सब का इंटीग्रेशन कर दो एक्स के रेस्पेक्ट में और बाकी कांस्टेंट उनको एज इट इज रहने दो, ठीक है। तो अपना क्या हो गया, स्टेटमेंट वन तो अपना करेक्ट हो गया, ठीक है। अब स्टेटमेंट टू देख लेते हैं। स्टेटमेंट टू में क्या बोला है, integration of sum of several functions.
इसका मतलब है कि कई सारे फ़ंक्शन है, उनका जो सम है, ठीक है, और उनका जो इंटीग्रेशन होगा is equal to sum of integration individual function. तो हाँ, यहाँ इसी तरह से तो है कि अब हम मान लो कोई भी फ़ंक्शन है कैपिटल एफ ऑफ़ एक्स, उस वो है f one x plus f two x plus f three x, तीन से मिलके बना हुआ है, ठीक है। ये तीनों का सम का इंटीग्रेशन डायरेक्ट भी कर सकते हैं हम, ठीक है। यहाँ से तीनों को ऐड किया, एक्स के रिस्पेक्ट में अगर करना है तो डायरेक्ट हो गया। अब इसको हम उससे एडिशन की प्रॉपर्टी से खोल भी तो ये भी तो कर सकते हैं individual, plus f two x d x plus f three x d x, ठीक है गाइस। तो अपना Statement-2 भी करेक्ट हो गया। सो यही तो अपन स्टेटमेंट वन में अपने इसी का तो इस्तेमाल किया था, f x d x, f two d x और एफ थ्री डी एक्स। इसका मतलब क्या हो गया, तो Statement-2 भी करेक्ट हो गया और ये करेक्ट एक्सप्लेनेशन हो गया। Statement-2 क्या है, स्टेटमेंट वन का करेक्ट एक्सप्लेनेशन हो गया। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। थैंक यू गाइज। तो ऑप्शन नंबर ये वन करेक्ट हो गया। Thank you.
Class 6-12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।